अस्सलाम वालेकुम, this is Tayyaba and welcome to my knitting channel. Previous videos में हम कास्ट ऑन मेथड्स सीख चुके हैं और आज की वीडियो कंप्लीट बिगिनर्स के लिए है। तो आज की वीडियो में हम कास्ट ऑन के बाद knitting का अगला स्टेप क्या होता है, start the project, how to knit. तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि हमने knit stitch कैसे डालना है। देखें, ये मैंने अपने स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं। आपको जो भी आसान कास्ट ऑन मेथड लगता है आप अपने स्टिचेस उससे कास्ट ऑन कर लें। ये कास्ट ऑन स्टिचेस करते हैं तो हमारे पास एक लूप आती है हमारी नीडल के ऊपर। ये देखें, ये लूप है और लूप बनेगी कैसे? लूप बनती है दो लेग्स से। ये फ्रंट लेग है और ये बैक लेग है। knit stitch करने के लिए, सीधी बुनाई करने के लिए हमने अपनी नीडल को फ्रंट लेग में डालना है इस तरह से, ऊपर से नीचे की तरफ, ऊपर से नीचे की तरफ हम डालेंगे फ्रंट लेग में। अपना वर्किंग यार्न लिया, ये इस तरह क्रॉस पोजीशन में आई नीडल्स, वर्किंग यार्न लिया, यार्न लपेटा, पुल द लूप, हमारे पास नया स्टिच आ गया। फिर से फ्रंट लेग में हमने अपनी नीडल डाली इस तरह से, wrap the yarn, pull the yarn, insert needle, wrap the yarn, pull the yarn, insert needle, wrap the yarn, pull the yarn. ये आपके knit स्टिचेस बनते जा रहे हैं। knit स्टिचेस करते वक्त आपने इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि आपका जो वर्किंग यार्न है वो हमेशा पीछे की तरफ रहे। knit स्टिचेस के लिए हम जो एब्रीविएशन यूज़ करते हैं वो स्मॉल के या फिर कैपिटल के होता है। जहाँ भी पैटर्न पर आप के देखें लिखा हुआ, उसका यही मतलब है कि ये स्टिच जो सा है वो आपने निट करना है। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको स्टिचेस को पर्ल करना सिखाऊंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।